तो प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मामले में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत को प्रतिपादित किया? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, केशवानंद भारती मामला 1971, जो कि केशवानंद भारती और केरल राज्य के बीच हुआ था। और संविधान की मूल संरचना का सिद्धांत कहता है कि, कि संविधान के मूल ढांचे में कोई भी परिवर्तन नहीं किया जाएगा। अगर उसमें परिवर्तन करने की गुंजाइश है तो उसे खंड का, खा, गा या ए बी सी करके बदलाव किया जा सकता है, जैसे कि अनुच्छेद 19 का का, खा, गा, और यह संविधान के अनुच्छेद 368 के तहत बदलाव किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रवि कीर्ति निम्नलिखित में से किस राजवंश के शासक के दरबारी थे? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, रवि कीर्ति चालुक्यों के सबसे शक्तिशाली शासक पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी थे। और ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं कि बाणभट्ट या फिर कालिदास किस शासक के दरबारी थे, तो ये आपको याद रखने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, करंट अफेयर्स है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, दामोदर मावजो को। और आपको बता दें कि ये दामोदर मावजो एक कोंकणी भाषा के लेखक हैं। इन्हें उन्नीस सौ तिरासी में इनके उपन्यास कार्नेलियन उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार नीलमणि फूकन को दिया गया था। तो ये दोनों आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं और ये हमने आपको पेज की स्टोरी पर भी क्वेश्चन दिया है, तो वहाँ भी आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलते रहते हैं, इसलिए पेज को फॉलो ज़रूर कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा माई हाउस नामक योजना की शुरुआत की गई है? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ओडिशा द्वारा। नेक्स्ट है, जिस वर्ष की कीमतों का उपयोग वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद की गणना के लिए किया जा रहा है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उसे आधार वर्ष कहा जाता है। इसको एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि वर्ष 2023-24 या फिर 24-25 में भारत की जनगणना होगी तो उसके लिए आधार वर्ष 2011-12 की जनगणना को लिया जाएगा। उसको आधार मानकर ही पता चलेगा कि भारत की जनसंख्या 11-12 की अपेक्षा कितनी बड़ी है या फिर साक्षरता दर कितनी बड़ी है। तो ये आपकी समझ में आ चुका होगा, अगर समझ में ना आए तो आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्किम में प्रतिवर्ष मनाया जाने वाला एक तथागत नृत्य उत्सव कागदेय नृत्य किस महीने में आता है? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, कागदीय नृत्य दिसंबर महीने में सिक्किम में मनाया जाता है। और ये क्वेश्चन आपके सीजीएल 2022 में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहिनीअट्टम नृत्य शैली की उत्पत्ति किस वर्ष में हुई? ऑप्शन का आंसर दीजिए। वेरी इजी क्वेश्चन है, बट शास्त्रीय नृत्य आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, मोहिनीअट्टम नृत्य शैली केरल राज्य में उत्पादित हुई। नेक्स्ट है, आत्मनिर्भरता को प्राप्त करना और गरीबी उन्मूलन निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना के दोहरे उद्देश्य थे? ऑप्शन एक का आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यह पांचवी पंचवर्षीय योजना के उद्देश्य थे जो कि 1974 से 1978 के बीच थी। और आपको बता दें कि भारत की सभी पंचवर्षीय योजनाओं से संबंधित महत्वपूर्ण नोट्स ये हमने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दिए हैं। अगर आपके पास ये नोट्स नहीं हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए, ये नोट डाउनलोड कर लीजिए और भी बहुत सारी पीडीएफ फाइल और क्वेश्चन वहाँ मौजूद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नारा रामप्रसाद बिस्मिल जी द्वारा दिया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। ये नारा रामप्रसाद बिस्मिल जी द्वारा दिया गया है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व दुग्ध दिवस या फिर विश्व दूध दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन का आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक जून को। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। प्रश्न आपको कैसे लगे आप ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ लोगों तक शेयर कर दीजिए ताकि ये नोट्स और लोगों तक भी पहुंच सकें। और अगर आपको किसी क्वेश्चन या फिर पीडीएफ फाइल की आवश्यकता है तो आप हमें बता दीजिए, हम टेलीग्राम पर आपको प्रोवाइड करा देंगे। पेज को फॉलो कर लीजिए ताकि आने वाले नोट्स और वीडियो आप तक लगातार पहुँचते रहें।